नमस्कार शातियों मेरा नहमें दिनेश और स्वागत है आप सभी का थर्डा इंफोर्मेशन में सबसे पहले तो मैं यह माफी चाहूंगा कि आप लोगों के लिए यह वीडियो में जो पहले ही बनाना चाहिए और मैं यह लेट से बना रहा हूँ बारहाल अभी भी 12 तारीक यानि रही वार को दो अहम जेतिरों के हमारे मंदान होने बागी है जो है हमारा शिम्हमलोग सवाथ चेत्र और रमशेथपूरलोग सवाथ चेतर जो रही वार बारहा तारीक को होगा मैं आप सबी से निवेदन करूँगा कि आप मद्दान जरूर करें और एक आर खास जानकरी जो मैं आपके लिए दिना चाहता हूँ क्या आपको नहीं लगता कि आप जिसे मद्दान करने जारे उसके बारे में जानना आपका आधिकार है उसके बिशेश जो भी उनके बारे में information है, उनकी qualification क्या है, उनकी नाम से कितने cases है, उनकी परिसमपतियां क्या है, वगरा वगरा, तमाम सारी जानकारिया, यह हक है आपका जानने का, तो आई चलिए आज एक बिशेश website के बारे में बताता हूँ, और life demonstration आपके सामने करूंग जिससे आप यह जान सकते हैं, कि आप जिसे मद्दान करने जा रहे हैं, उनका ब्योरा क्या है, तो आई चलिए, लाइब डेमो में आपके लिए दिखाता हूँ, सबसे पहले, Chrome Bazaar को आप आप आपन करेंगे, और Chrome Bazaar Google में जाके वहाँ पर आप टाइप करेंगे, सबसे पहले जो लिस्ट आएगा, लिस्ट आफ, स्टेट वाइस, लोगसभा 2019 इलेक्शन, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, और यहाँ क्लिक करने के बाद, सबसे पहले, यह जो लिस्ट आएगा, जैसे ही उसपे क्लिक करेंगे, यहाँ पर जितनी सारे हमारे राज्य हैं, सारे राज्यों के Constitution का यह नाम आ जाएगा, यहाँ पर आप सर्च करेंगे, सबसे पहले यह अलफाविडिकल रहता है, इसलिए अन्डबार, निकोबार, फिर आंदरपरदेश, नाचरपरदेश, आशाम, बिहार, इस तरह से यह अलफाविडिकली अरेंज्ड है, जहां पर आप यह जारखन में जाएंगे, देखें, मैं जारखन में आता हूँ, और आपको यह डेमो के लिए मैं जमशेत्पूर दिखाता हूँ, यह दिखें, मैं यह जूम करके आपको दिखाता हूँ, स इसे मैं यहां से क्लिक करता हूँ, जमशेत्पूर पर, और इसके बाद यहां देखेंगा, जमशेत्पूर कॉंस्टिशी में जितने सारे कैंडिड हैं, उन सारे कैंडिड के यहां पर लिस्ट आ चुकी है, देखेंगा, यहां, मैं ज़रा जूम करके आपको दिखाता सबसे पहले यहां देखिए, अंगद महतो जी, जो आमरा बंगाली पाटी से है, उनकी नाम है, और यह सारे आप देख सकते हैं, एक अलफा बेटिकली टाइप से अरेंजड है, इसलिए सबसे पहले ए लेटर वाले, अंगद महतो, फिर अंजना महता, जो AITC पाटी से है, फिर असरिफ हुषेन, जो BSP से है, फिर अशीत कुमार सिंग, जो इंडिपेंडेट कैंडिड है, आप देख सकते हैं, और उसके बाद है, असजाल अद दीन इमरान, जो भारत प्रभात पार्टी से है, फिर देखिए, यहां पर सबसे अहम, मैं आपको ये लाइव दिखा पार्टी से है, तीसरा काला में यह है, क्रिमिनल केशिस, यानि किस किस पार्टी के क्या क्या क्रिमिनल केशिस है, वो दिये गया है, और यह रड कलर से है, और उसके बाद दिया हुआ है, और किस पार्टी का क्या क्या एजुकिशन है, उनकी एज दी गई है, और टोटल एस जो हमार एक निर्वाचित है वो प्रतिनीधी है उनका मैं आपको ब्यूरा दिखाता हूं चलिए यहां पर मैं क्लिक करके दिखाता हूं यह एक्जामपल के लिए है मैं आपको दिखा रहा हूं यह दिखेगा विद्धुत्मरन महतो जो है वो बीजेपी पार्टिश है और इ दिखिए यहां पर उस निर्वाचित पता दिखार इंजो जिमाचित है हमारे जो यह लोकसभा 2019 विद्धुत्मरन महतो जी जो जारखंड भारतिय जनता पार्टी से एलेक्टेड है उनका यहां पूरा ब्यूरा आ गया है दिखिए सबसे पहले यहां जो येलो कलर की आपक ना महत Ee पाहले भी विद्धुतमरन महतो उनके बाद जी पाडी का नाम लिया गया है उनकी वोट रिखिए उनकी तकन झाय क़फाक है और फूटला इडिकर कन पर कॉन्टेड फेशन्ट महतो पर यहिदार महतो उनका फिर एइज दिया गया है उनकी आड़रस दी गई है पी है उनका दिया गया है, उसके बाद उनका पूरा जो ब्योरा है, पूरी पार्टी उनकी पूरी परिशंपतियां ये जो भी सारे निके टेक्स फेकल वेगरा उन सारी चीजों का यहां लिस्ट प्रॉपर आपको दिख जाएगा, यहां पे देख सकते हैं, आप देखिये य पर अपर उनके सारी सीजों अलिस्ट दिया गया है उनका खुद का और उनकी स्प democratic जो है उनका म१ं में और डीट बाइस्याओ मैंसलिक है वह पर यारी सारी जो में आपकर जिस्पार नकी ती टान धिन था और यहां पर धीन कर दिखा वो यहां पर दिखिएगा दिया गया है डिटेल्स ऑफ क्रिमिनल कैसे यानि कितने सारे क्रिमिनल कैसे उनके नाम पर है यहां पर बेवरा है दिखिएगा सबसे पहले यह दिया गया है एक क्रिमिनल कैशिश का उसके बाद यह दो तीन दिया गया है और उसके बाद यहां कौन सब्सक्राइब i actually नहीं पर masuk एक बांप कहा थैसका इन सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर संब लाइज़र दिया गया है यहां पर मोटर वैकल महिंदा जो वैकल है इनकी वो दी गई है टोयटा एक है वो दी गई है और जोलरी ओनामेंट और उनके जितनी सारे असेट्स हैं वो सारे चीज़ दिया हैं और यहां पर देखे अगरिकल्चर लैंड कितना है उनका कहां कहां लैंड है वेख़ें अपने से अवी स्यावट प्सक्राइं करें जाने से छोड़ सकते हैं आप और मैं स्कॉल करके यह उपर जाता हूं और यहां देखिएगा एक आप्षिन है आपको प्रिंट प्रोफाइल यह दिखिएगा प्रिंट प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे तो यह प्रोफाइल पूरा पीज बाइज पीडिफ आपका कनवर्ट होके आ जा एक इसकाने प्रोफाइल पूरच है यह पैसरो यहां है आप वूट करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वस्ट करूंगा कि लिखे करें वहां बंद करके ना पूट करें अब खुद से एक बार अनलसिस कर लें देख लिए उसके बाद आप मद्दान करने जाएं तो आप इसको सेव कर सकते हैं यहां पर देखें मैं यह पीडिया पर क्लिक करूंगा और इसके बाद यह हमारा शेप का एक आप्शिन आएगा जैसे यह सेव क्लिक करूंगा हमारा यह फोल्डर अटमेटिकली सेव हो जाएगा तो यह था एक छोटा सा डेमस्टेशन अपने नेता अपने प्रतिनीधी जन प्रतिनीधी को जानने का तो आप लोग समझ गया होंगे कि किस तरह से यह देखना है तो मैं आप से बोलूंग हम अभी यह देख पा रहे हैं तो आप सभी इसे यूज करके एक बार जरूर अपने सारे कंस्टिशन की जिसे भी आप मंदान करने जारे हैं एक बार उनका डीटियल्स जान लें तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्वाद और मैं चाहूंगा यह बहुत कम लोगों के साथ सेर करें ताकि सभी लोग यह जान पाए और यह देख सके हैं कि हमारे जो नेता है जिसे हम वोट देने जा रहे हैं उनकी डीटियल्स क्या है उनकी इन्फोर्मेशन क्या है तो ठैक्स ऑर वाचिंग आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद और मतान जरूर क करें जय हिंद्ध जय भार्व